वेलकम बैक गाइस तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो आज का वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं कोई गेम प्ले वीडियो नहीं दिखाने वाला, मैं अपनी चार्ट दिखाने वाला हूँ जो मेरा दोस्त है उसके साथ। जिस वक्त मैं ये चार्ट कर रहा था उस वक्त ये मेरा दोस्त नहीं था। मतलब बेसिकली क्या हुआ था मैं आपको बताता हूँ। मुझे यूट्यूब पे रिकमेंडेशन आई थी एक वीडियो की और उस वीडियो को मैं देख रहा था। तो वीडियो को देखने के बाद फिर मैं इस चैनल के सब्सक्राइबर देखे, 48 सब्सक्राइबर थे उस वक्त। और फिर मैं इनके अबाउट सेक्शन में चले गया और अबाउट सेक्शन में मैंने देखा कि यार इनका डिस्कॉर्ड सर्वर भी है, क्योंकि वहाँ पे हम लिंक लगा सकते हैं ना, इनकी इंस्टाग्राम की लिंक थी और डिस्कॉर्ड की लिंक थी, तो मैंने डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर लिया क्योंकि मुझे लगा यार मैं इनके साथ कोलैब कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे भी जो सब्सक्राइबर थे वो काफ़ी कम थे। तो मुझे लगा यार इनके साथ अगर मैं कोलैब करूँगा तो काफ़ी मज़ा आएगी, कुछ अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड कर पाएंगे। तो मैं आया, 20 तारीख को आया था, मैं उसी दिन रिकॉर्ड करने वाला था इस वीडियो को, पर मुझे टाइम ही नहीं मिला क्योंकि यार ये बंदा जो है ना वो इतना अच्छा है और इतना बढ़िया है। मतलब इसके साथ अभी तक मेरा जो भी सफ़र रहा है वो काफ़ी बढ़िया लगा मुझे, काफ़ी मज़ा आया इसके साथ। तो मुझे अभी टाइम मिला है तो मैं अभी इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं 20 तारीख को इनके सर्वर पे आया था और जैसे ही मैं इनके सर्वर पे आया मैंने लिखा हाय, फिर उन्होंने भी लिखा हाय, फिर मैंने लिखा कि क्या आप हाई पिक्सल स्काई ब्लॉक खेलते हो क्या। स्पेसिफिकली हाई पिक्सल स्काई ब्लॉक इसलिए पूछा था क्योंकि मेरे चैनल पर एक सीरीज़ है हाई पिक्सल स्काई ब्लॉक की, जिसमें मैंने दो ही वीडियो डाले, उसके आगे मैंने डाले नहीं क्योंकि मुझे पता ही नहीं उसके आगे क्या करना है, क्योंकि मैं हाई पिक्सल में मुझे उतना कुछ समझ में नहीं आता। तो मुझे लगा अगर ये मेरा दोस्त जो अभी है वो अगर हाई पिक्सल खेलता हो तो मुझे थोड़ी बहुत हेल्प हो जाएगी और हम दोनों भी हाई पिक्सल पे कंटेंट डाल सकेंगे अपने अपने चैनल पे। पर उन्होंने कहा कि नहीं मेरे पास हाई पिक्सल नहीं है, और उन्होंने कहा कि मुझे बताओ यार तुम हो कौन, मेरे सब्सक्राइबर हो क्या। तो मैं उनका सब्सक्राइबर था भी नहीं क्योंकि मैंने जस्ट उनके डिस्कॉर्ड सर्वर पे ज्वाइन किया था। तो मैंने कहा चलो इनको कह देते हैं हाँ, तो मैंने कह दिया कि हाँ मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ, और मैंने जल्दी से जाके उनके चैनल पे सब्सक्राइब कर दिया क्योंकि अब हो सकता है छोटे चैनल वालों का क्या होता है ना, उनका एक भी सब्सक्राइबर बढ़ा तो उनका मतलब खुशी होती है काफ़ी उनको। तो मुझे लगा ये देखेंगे जाके कि इनके सब्सक्राइबर बढ़े या नहीं, इसलिए मैंने जाके फिर उनको कह दिया कि हाँ मैंने आपको सब्सक्राइब किया और जाके सब्सक्राइब करके आ गया उनको। फिर उसके बाद उन्होंने कहा ओ, और फिर उन्होंने कहा कि आज ही कैसे हो, तो मुझे काफ़ी हंसी आई जब उन्होंने ऐसा कहा। फिर मैंने कहा कि क्या तुम भी यूट्यूब पर वीडियो बनाते हो क्या, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम्हारे सब्स कितने हैं। मेरे सब्स उस वक्त 25 थे कुछ। हाँ, तो मैंने उनसे कहा कि यार मेरे तो आपसे भी काफ़ी कम है। तो उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। उन्होंने मेरे से मेरी एज पूछी और उन्होंने उनकी एज बताई और उन्होंने उनकी एज 11 बताई जो कि काफ़ी कम थी और मैं 18 साल का, ये 11 साल के, तो तो छोटा सा बच्चा है यार। मैंने बोला इनके साथ कहाँ पे वीडियो बनाऊंगा। फिर उ-, उन्होंने फिर से मुझे अपनी एज पूछी क्योंकि मैं थोड़ा देर शॉक हो गया था उनकी एज सुनकर। फिर मैंने बोला मेरी 18 है और मैं जस्ट जी एडवांस का एग्ज़ाम क्लियर दिया हूँ। मतलब ट्वेल्थ में आपको पता ही होगा जो इंजीनियरिंग एस्पिरेंट्स होते हैं उन, वो जेई मेंस के एग्ज़ाम देते हैं जी एडवांस की एग्ज़ाम देते हैं। तो मैंने जस्ट जी एडवांस की एग्ज़ाम बस दस बारह दिन हुए होंगे जी एडवांस की एग्ज़ाम दे के। तो मैंने उनसे कहा कि मैंने जस्ट जी जी एडवांस की एग्ज़ाम दी है। तो उन्होंने कहा ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि मैं तो कुछ ज़्यादा ही छोटा हूँ और फिर हंसने लगे हा हा करके। ये भी उनकी बात सही थी क्योंकि उनकी एज काफ़ी कम थी। और फिर मैंने उनसे कहा हाँ यार सही बात है, आपकी एज तो काफ़ी कम है, आप सिक्स क्लास में हो क्या? तो उनको लगा यार इसको कैसे पता मैं सिक्स क्लास में हूँ, कैसे पता चला, हैकर हो क्या, ऐसा उन्होंने लिखा। तो फिर मैं, और फिर उन्होंने लिखा कि ओपी भाई कैसे पता चला तुम्हें कि मैं सिक्स क्लास में हूँ। फिर मैंने बताया यार मैं अठारह साल का ट्वेल्थ में हूँ, तो तुम सिक्स क्लास में हो गए ना ग्यारह साल के हुए तो। तो फिर उनको समझ में आया। फिर उन्होंने कहा कि भाई अपने सर्वर में दस ग्यारह पंद्रह अठारह साल के बंदे ही हैं, तो तुम भी रह सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और सर्वर में कुछ ज़्यादा बंदे हैं भी नहीं, तीन चार लोग ही एक्टिव रहते हैं। तो मैंने बोला यार मुझे ऐसा एक सर्वर चाहिए था जहाँ पे शांत, मतलब मेरे से वो बातें भी कर सके और सारी चीज़ें हो सके। फिर मैंने उनसे कहा कि तीन साल से यूट्यूब कर रहे हो क्या, क्योंकि उनका ये सारी चीज़ें ना उन्होंने उनके अबाउट सेक्शन में लिखी थी और मैं वो पढ़ के यहाँ पे आया था। उनको लगा कि यार इसको कैसे पता चला कि मैं तीन साल से यूट्यूब कर रहा हूँ। फिर उन्होंने चैट में लिखा hacker hacker police save me, और कैसे कैसे मतलब कैसे पता चला भाई तुमको, मुझे ये बताओ। मैंने बोला यार ये बंदा तो काफ़ी कॉमेडियन लग रहा है, इतना खतरनाक चैट कर रहा है मेरे से। तो फिर मुझे लगा मैं थोड़ी और इसकी मज़ा लेता हूँ, तो मैंने लिखा वर्तिक नाम है क्या तुम्हारा, क्योंकि अभी तक हमारा नाम पे कोई डिस्कशन नहीं हुआ था। मैंने डायरेक्टली उनसे बोल दिया कि क्या वर्तिक नाम है क्या तुम्हारा। ओ my God hacker bro. फिर मैंने उनसे बोला कि ये तुम्हारा फोर्थ चैनल है, अबाउट सेक्शन में सब कुछ लिखा है ब्रो चिल। तो मैंने <laughs> लास्ट में उनको कह दिया कि भाई ये अबाउट सेक्शन में सब कुछ लिखा है, टेंशन मत लो। फिर उन्होंने कहा कि डर गया था यार। फिर मैं हंसने लग गया था क्योंकि यार काफ़ी कॉमेडी हो गई थी, मतलब अभी तक मेरे साथ ऐसी कोई इंट्रोडक्शन किया ही नहीं। मुझे लगा इनको पता चल जाएगा कि अबाउट सेक्शन में इन्होंने सारी चीज़ें लिखी है, पर इनका शायद ध्यान नहीं था उस पर और काफ़ी डर गए थे ये। फिर उन्होंने वो एक इमोजी भी भेजा बच्चे का जो झटक से डर जाता है, तो काफ़ी हंसी आई रही थी मुझको, वो भी हंस रहे थे, मैं भी हंस रहा था। और इस तरीके से हमारी जर्नी स्टार्ट होती है कन्वर्सेशन की। और फिर उसके बाद में हम काफ़ी अच्छे दोस्त बने, हमने एक साथ काफ़ी सर्वर पे भी खेला और अभी मैं उनके सर्वर जो डिस्कॉर्ड सर्वर है उसका मॉडरेटर भी हूँ। तो we are just good friends now and we are making videos together. Now onwards we will be giving most of the videos together. तो यही था आज का वीडियो, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और थोड़ी बहुत मेरी लैंग्वेज में ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि यार मैं महाराष्ट्र से रहने वाला हूँ, तो हिंदी मेरी प्राइम लैंग्वेज नहीं है, मातृभाषा नहीं है, क्या कहते हैं मुझे पता नहीं। मराठी है तो मैं मराठी में काफ़ी अच्छे से बात कर सकता हूँ, पर हिंदी में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा क्योंकि मेरी तो काफ़ी मज़ा आया था मुझे। और मैं इसे उसी वक्त डालने वाला था पर डाल नहीं पाया क्योंकि ये बंदा इतना अच्छा और इसके साथ इतना अच्छा कन्वर्सेशन हुआ मेरा इसके बाद भी, तो इसकी वजह से टाइम लग गया। पर मुझे आज टाइम मिला है थोड़ा बहुत, तो मैंने इसको रिकॉर्ड किया, अब इसको एडिट करके मैं डाल दूँगा। तो thank you for watching this video guys, bye.